आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हमको यहाँ पे दिया हुआ है कि एक कॉलेज में मतलब एक कॉलेज यूनियन में विद्यार्थी की संख्या 48 है और लड़के और लड़कियों का अनुपात, जो उनकी संख्या का अनुपात है पाँच अनुपात तीन है। फिर क्या बोला है कि इस यूनियन में कितनी और लड़कियाँ की संख्या जोड़ी जाए कि लड़के और लड़कियों का अनुपात छः अनुपात पाँच हो जाए। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे टोटल लड़के देख रहे हैं, यहाँ पे वो कितने हैं, 48 है, सॉरी टोटल विद्यार्थी कितने हैं, 48 है, और उसमें लड़के और लड़कियाँ इनका अनुपात है पाँच अनुपात तीन। ये क्या है, ये पहले की बात है, और बाद में अगर हम इसमें जोड़ रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, लड़कियां को जोड़ रहे हैं, तो ये मैं इसको बाद में कर देता हूँ, तो उसका अनुपात कितना हो जा रहा है, छः अनुपात पाँच हो जा रहा है। तो पहले आप निकाल लो कि यहाँ पे 48 टोटल है और उसमें से पाँच यूनिट और तीन यूनिट दोनों मिला के आठ यूनिट, मतलब कि आठ यूनिट अड़तालीस के बराबर है। आठ जो है वो अड़तालीस के बराबर है, तो एक देखेंगे तो छः के बराबर हुआ, मतलब लड़के कितना होंगे तीस और लड़कियां कितना हो जाएगा यहाँ पे अठारह। तो हमने देख लिया कि लड़के पहले तीस थे और लड़कियां कितनी थी, अठारह थी। हम क्या कर रहे हैं कि लड़कों को नहीं जोड़ रहे हैं, तो लड़के जितना थे पहले उतना भी रहेंगे, और हम यहाँ से क्या कर रहे हैं कि लड़कियों को जोड़ रहे हैं, तो अब कितना हो जाएगी, मतलब हम यहाँ से लिख सकते हैं कि छः जो इकाई है वो तीस के बराबर है, तो एक इकाई कितने के बराबर हो जाएगा, पाँच के। तो मतलब यहाँ पे देख रहे हैं कि लड़कियों कितना हो जा रही है, पाँच इकाई मतलब पच्चीस। अब आप सोचो यहाँ पे पहले लड़कियां कितनी थी अठारह, अब कितना हो जाए हो गई पच्चीस, तो कितनी बढ़ गई। तो हम यहाँ से देखें तो लड़कियों की संख्या देखें वो कितनी बढ़ गई, तो हम लिख सकते हैं कि लड़कियों की संख्या में बढ़ोतरी जो होगी वो पच्चीस माइनस अठारह, तो यहाँ से कितना हो जाएगा सात। तो देख लेते हैं कौन सा विकल्प सही है, सात, तो सात यहाँ पे बी विकल्प है, तो बी हमारा सही आंसर है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।